Hello dear students, welcome to unique success point. Students, ये वीडियो evs अर्थात Environment से संबंधित एक प्रैक्टिस सेट है, जिसमें मैं आपको प्रीवियस क्वेश्चन के साथ साथ अन्य इंपॉर्टेंट फैक्ट भी डिस्कस करूंगा जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेंगे। तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बताऊं आप उन्हें नोट डाउन ज़रूर करें, वो आपके एग्जाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। ओके स्टूडेंट्स, चलिए बिना देरी करते वीडियो को शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन है आपका, एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर ऊर्जा का कितना भाग स्थानांतरित होता है? मतलब एक पोषण स्तर का मतलब है, जैसे आपने खाद्य श्रृंखला पढ़ी है, जैसे घास को कौन खा लेगा, हिरन खा लेगा, हिरन को कौन खा लेगा, शेर खा लेगा, है ना। इस तरह से पूरी जो एक श्रृंखला होती है खाद्य श्रृंखला, ठीक है। तो एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर तक ऊर्जा का कितना भाग स्थानांतरित होता है, मतलब ऊर्जा क्या मतलब जो हम लोग, जो हम ह्यूमन बीइंग है या कोई भी जीव जंतु है, तो वो ऊर्जा कहाँ से ग्रहण करते हैं? वो अपने खाने से ऊर्जा ग्रहण करते हैं, विटामिन, कार्बोहाइड्रेट, है ना, फैट, इससे हम क्या करते हैं, ऊर्जा ग्रहण करते हैं। और ऊर्जा से क्या होता है, हम कार्य कर पाते हैं, ठीक है। ऊर्जा क्या है, हमारे कार्य करने की क्षमता होती है, ठीक है। तो एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर ऊर्जा का कितना भाग स्थानांतरित होता है, तो एक जो है वैज्ञानिक थे जिनका नाम था, जिनका नाम था लिंड। लिंड ने 10% ऊर्जा स्थानांतरण का नियम दिया था। कितने का? 10% ऊर्जा स्थानांतरण का नियम दिया था। किसने? लिंड ने। और तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ह्यूमस निर्माण में कौन सहायक है? ह्यूमस निर्माण में कौन सहायक है? ऑप्शन है आपके उत्पादक, अपघटक, उपभोक्ता और ऑप्शन नंबर डी ये सभी। तो ये सभी देखकर कहीं आप ये सभी पर मत क्लिक कर देना, है ना, कहीं आप इस पर ये सभी पर टिक कर दें, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट के सोचते हैं जब कभी ये इस तरह का ऑप्शन होता है तो वो उपयुक्त सभी लगा देते हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर है, जो मिट्टी, मिट्टी है ना, मिट्टी में जो एक हमारी जो मृदा होती है उसमें एक तत्व होता है जैविक, है ना, क्या नाम है उसका, ह्यूमस कहते हैं उसको। और वो कौन बनाता है, वो करता है निर्माण में कौन सा आएगा, वो होता है अपघटक। कौन है वो? अपघटक। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अपघटक को प्रकृति का मेहतर भी कहते हैं, अपघटक को प्रकृति का मेहतर भी कहते हैं। मेहतर का अर्थ होता है सफाई करने वाला, प्रकृति का सफाई करता भी कहते हैं, क्योंकि अपघटक जो होते हैं वो मृत जीव जंतुओं के अवशेषों को, ठीक है, क्या करते हैं, खा जाते हैं, ठीक है, मतलब जो सड़ गल रहे होते हैं उनको खा लेते हैं, ठीक है, अपघटक, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो गया option number B. Next question की ओर चलते हैं।
जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं उनका उस जंगल, भूमि और उसमें पैदा होने वाली वस्तुओं पर अधिकार है। यह जनादेश किसके द्वारा दिया गया है? ठीक है, तो एक कानून है कि जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 वर्षों से रह रहे हैं तो उनका उस जंगल पर, उस भूमि पर, उसमें पैदा होने वाली जो भी अनाज वगैरह है उस पर उनका अधिकार है। यह जो कानून है, ये जनादेश है, वो किसके द्वारा दिया गया? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन देखिए, संविधान अनुसूचित जाति आदेश संशोधन विधेयक 2012, ऑप्शन है बी भारतीय जंगल अधिनियम 1927, जंगल अधिकार अधिनियम 2017, भूमि अधिग्रहण अधिनियम अठारह सौ चौरानवे। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर वी, भारतीय जंगल अधिनियम 1927। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, आप इसे नोट डाउन जरूर करें। और प्लीज मैं बार-बार आपसे रिपीट कर रहा हूं तो आप मेरी बात को हल्के में ना लें और प्लीज नोट डाउन जरूर करें। जो भी फैक्ट मैं आपसे डिस्कस करूं, क्वेश्चन एक क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें भी आपको बताता हूँ, आप उसे नोट डाउन जरूर कर लें। ओके, तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, भारतीय जंगल अधिनियम 1927, 1927। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। डेसिबल निम्नांकित में से किसे मापने की, नापने की इकाई है? डेसिबल से वेरी इजी क्वेश्चन, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि, वॉल्यूम, है ना, जो हमारी साउंड है, ऑप्शन नंबर वी, साउंड को जो नापते हैं हम किसमें नापते हैं? डेसिबल में नापते हैं। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट, अत्यधिक चारण का परिणाम है। जो अत्यधिक चरण, चरण है अगर, तो उससे क्या होगा? चरण का मतलब है कि जो भूमि होती है उस पे जो जीव जंतु हैं जो वो खाते हैं उसको चराई कहते हैं ना, कि चराई है ना उस तरह की। तो जो जीव जंतु हैं वो क्या करते हैं, वो क्या करते हैं, तो जो खेती वगैरह होती है वो कहाँ होती है? भूमि पर, मृदा में। तो इसका राइट आंसर होगा अत्यधिक चरण का परिणाम क्या होगा? मृदा अपरदन हो जाएगा। Right answer option number B, मृदा अपरदन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। डचीगम या दाचीग्राम, डचीगम को कहीं कहीं दाचीग्राम भी लिखा रहता है। राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो जो दाचीगम है वो है जम्मू कश्मीर में। कहाँ पर है वो? जम्मू कश्मीर में। राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। ठीक है, कहाँ पर है? जम्मू कश्मीर में। और राष्ट्रीय उद्यान और जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र से रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेकर आऊंगा, जिसमें मैं आपको बहुत इजी वे में मैप की सहायता से सारे राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, जितने भी बाघ अभ्यारण्य है और जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है वो मैं एक ही वीडियो में क्लियर कर दूंगा। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो को चल, नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों को अवशोषित कर लेती है? तो पृथ्वी पर पहुंचने से पहले ओजोन परत किन किरणों, किरणों को अवशोषित कर लेती है? उसे कहते हैं हम परावैगनी विकिरण, परावैगनी किरणें, इंग्लिश में कहते हैं अल्ट्रावायलेट।
रेज, ठीक है। और ये जो ओजोन परत होती है वो किस मंडल में होती है, किस परत में होती है हमारे, वो होती है समताप मंडल में, ठीक है। वायुमंडल की किस परत में होती है, समताप मंडल में। और क्षोभ मंडल, समताप मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल, मध्य मंडल, इनके बारे में मैंने ट्रिक से आपको अपनी पिछली वीडियो में बता दिया है, तो प्लीज़ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप देखिए, वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ठीक है। मैंने आपको ट्रिक से सारी परतों के बारे में बताया है, जितनी भी वायुमंडल की परतें हैं, और उन सारी परतों की विशेषताएं भी मैंने आपको क्लियर की है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में गल्फ ऑफ मन्नार मैरीन राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है? तो गल्फ ऑफ मन्नार ये फैक्चुअल क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तमिलनाडु में गल्फ ऑफ मन्नार मैरीन राष्ट्रीय पार्क अवस्थित है। कहां पर है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, वन्य हाथियों की रक्षा के लिए प्रोजेक्ट हाथी योजना कब प्रारंभ की गई? देखिए, एक है प्रोजेक्ट हाथी और एक है प्रोजेक्ट टाइगर, ठीक है। दोनों में क्या है अंतर है, आपको याद रखना है। और कैसे याद रखना है आपको, देखिए प्रोजेक्ट हाथी योजना जो हुई थी वो हुई थी 1992 में, उन्नीस सौ बयानवे में। देखिए मैंने इसको कैसे याद कर रखा है, मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ, मेरी डेट ऑफ बर्थ है उन्नीस सौ बयानवे, नाइनटीन नाइंटी टू है मेरी डेट ऑफ बर्थ, तो मैंने उसी के अकॉर्डिंग इसको भी इसको याद कर रखा है कि प्रोजेक्ट जो हाथी है वो मेरी डेट ऑफ बर्थ से रिलेटेड है, मैंने इसको रिलेट करके लर्न कर रखा है, मैं कभी नहीं भूलता। आप भी ऐसे ही रिलेट करके चीज़ों को लर्न करें, ठीक है। अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपने मम्मी पापा, अपने भाई बहन, जिसकी भी आपको डेट ऑफ बर्थ, तो उससे रिलेटेड जो भी फैक्ट हो आप उसे लर्न करें, ठीक है। एक तो मैंने ये प्रोजेक्ट हाथी याद कर रखा है इससे, और एक याद कर रखा है मैंने पृथ्वी सम्मेलन, है ना, विश्व पृथ्वी सम्मेलन, वो भी 1992 में हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 22 अप्रैल में, ओके। तो आप भी ऐसे ही याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा और आप एग्जाम में भूलेंगे नहीं। नेक्स्ट, सजीवों की विशेषताएं क्या है? सजीव मतलब जो जिंदा है, जो सांस लेते हैं, ठीक है, पोषण होता है उनमें, बिल्कुल राइट आंसर है। पोषण भी होता है, ऑप्शन बी उत्सर्जन भी होता है, ऑप्शन सी वृद्धि और विकास, ऑप्शन नंबर डी ये सभी। तो सजीवों की सारी ही विशेषता है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। और ये भी बहुत इजी क्वेश्चन था, आपने लगा लिया होगा। नेक्स्ट, निम्न में से किस गैस के कारण पत्तियों का सिकुड़ना, गिरना और आकार में छोटा होना पौधों में पाया जाता है? किस गैस के कारण पत्तियों का सिकुड़ना, गिरना तथा आकार में छोटा होना पौधों में पाया जाता है? कौन सी गैस है जिसके कारण? तो आप इसका आंसर दीजिए, आप कमेंट में आप इसका आंसर दे दीजिए, क्या है इसका आंसर प्लीज स्टूडेंट जल्दी से, ठीक है। मैं आपके कमेंट भी देख रहा हूं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number V, C O, carbon monoxide, ठीक है, जिसके कारण क्या होता है, पत्तियों का सिकुड़ना, गिरना तथा आकार में छोटा होना पाया जाता है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन कारणों से पर्यावरण को व्यापक क्षति पहुंचती है? मतलब किससे पर्यावरण को नुकसान पहुंचता है? क्षति का मतलब नुकसान होता है। बांध निर्माण से, बिल्कुल बांध निर्माण होगा तो क्या करना पड़ेगा? पेड़ पौधों को काटना पड़ेगा, मिट्टी का कटाव होगा, ठीक है, वन काटने पड़ेंगे। सड़क निर्माण में भी सेम है, और खनन मतलब कि जो मिट्टी रेता वगैरह जो निकाला जाएगा वो भी सेम है। जब खनन मिट्टी निकल जाएगी तो क्या होगा? पेड़ पौधे भी जो है वो कम हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इन सभी से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वायुमंडल में सबसे ठंडी परत कौन सी है? देखिए तापमंडल, मध्यमंडल, क्षोभमंडल, आयनमंडल। आप इसका राइट आंसर दीजिए, कमेंट बॉक्स में अपने राइट आंसर दीजिए इसका। वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? देखिए मैंने क्षोभ इन सारी परतों के बारे में ट्रिक से कि कौन सी पहली है, कौन सी दूसरी है और किस परत की क्या विशेषता है वो सारा मैंने आपको बता दिया है, आप उसको भी जरूर देखें, ठीक है। आपको बहुत ज़्यादा जो है पढ़ने में आसान लगेगी और आपको याद भी हो जाएंगी सारी परतें ट्रिक के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट, तो इसका जो आंसर हो जाएगा, आप इसका आंसर बताइए, इसका आंसर हो जाएगा मध्यमंडल। जो वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है वो है ऑप्शन नंबर वी, मध्यमंडल जो है वो सबसे, और इनको इंग्लिश में भी मैंने आपको बता दिया है, मीसोस्फेयर इसको कहते हैं। नेक्स्ट, किस वर्ष पर्यावरण विकास आयोग की स्थापना की गई है? किस वर्ष पर्यावरण एवं विकास आयोग की स्थापना की गई? तो इसका राइट आंसर फैक्चुअल क्वेश्चन है 1984, 1984 को जो है वो पर्यावरण एवं विकास आयोग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट, ओजोन परत की मोटाई नापने की इकाई है। जो ओजोन परत है उसकी मोटाई नापने की इकाई है, उसकी ओजोन परत की जो एक वो है डॉप्सन, वो है डॉप्सन। देखिए डॉक्सन नहीं है, यहाँ पे गलत लिख रहा है, ये है डॉप्सन, ठीक है, आधा बा डॉप्सन, ठीक है, आप ठीक कर लीजिएगा। तो ओजोन परत की जो मोटाई नापने की इकाई है वो है डॉप्सन, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट, चिपको आंदोलन की जनक गौरा देवी द्वारा चिपको आंदोलन उत्तराखंड के किस गांव से प्रारंभ किया गया? देखिए ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इसमें क्या कहा गया, आपसे क्या पूछा गया, एक एक पूछा गया है जो चिपको आंदोलन के जनक है वो कौन है? गौरा देवी हैं। और चिपको आंदोलन उत्तराखंड के किस गांव से प्रारंभ किया गया, वो है ऑप्शन नंबर ए, रैसी नहीं है, रेडी है, ये है रेडी, ये है रेडी, ये टाइपिंग एरर है स्टूडेंट, इसको ठीक कर लीजिएगा प्लीज़ आप, ठीक है। और पीडीएफ में भी मैं इसको ठीक करके ही आपको पीडीएफ इसकी दूंगा। तो रेडी गांव, ठीक है, रेडी गांव, उत्तराखंड का रेडी गांव से जो है चिपको आंदोलन की जनक गौरा देवी ने आंदोलन को शुरू किया था। सुंदरलाल बहुगुणा भी चिपको आंदोलन से ही जुड़े हुए हैं। चिपको आंदोलन में क्या करते थे? पेड़ पर चिपक के पेड़ों को बचाना, ठीक है। गिर राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में स्थित है? तो जो गिर राष्ट्रीय पार्क है वो किस राज्य में स्थित है? गिर राष्ट्रीय पार्क गिर से गुजरात, गा से गिर, गा से गुजरात, याद रखना, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। नेक्स्ट, रेड डाटा बुक में सम्मिलित है। जो रेड डाटा बुक है उसमें क्या सम्मिलित है? ऑप्शन ए विलुप्त, आप इसका राइट आंसर दीजिए, आप अपना इसका आंसर बताइए, इसका क्या है इसका आंसर? विलुप्त हो रहे जीव, सुमेघा जीव, आपत्तिग्रस्त जीव या ये सभी। तो रेड डाटा बुक में क्या है? विलुप्त हो रहे जीव, ऑप्शन नंबर ए, विलुप्त हो रहे जीव सम्मिलित है रेड डाटा बुक में।
ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। जो ग्यारह जुलाई है उसको मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है ग्यारह जुलाई को? बहुत ही फैक्चुअल क्वेश्चन है, विश्व जनसंख्या दिवस। ठीक है, ठीक है, वर्ल्ड डेमोग्राफी डे, विश्व जनसंख्या दिवस ग्यारह जुलाई को मनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था पर्यावरणीय कार्यक्रम में विशेष भूमिका नहीं निभाती? देखिए इसमें आपको ध्यान रखना है, क्या बोला है, नहीं निभाती। कौन जो है वो पर्यावरण भूमिका नहीं निभाती, पर्यावरणीय कार्यक्रम में भूमिका नहीं निभाती। ऑप्शन है यूएनडीपी, यूएन, यूनेस्को, यूएनईपी और डब्ल्यूएचओ। तो डब्ल्यूएचओ स्वास्थ्य से संबंधित है। डब्ल्यूएचओ की फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, मैं सारी जितने भी ऑप्शन है आपको सबको बता देता हूं। ये जो है पर्यावरण में हमेशा पूछा जाता है। ठीक है, इनकी फुल फॉर्म, इनका मुख्यालय और इनके प्रमुख, ठीक है, और इनकी स्थापना, ये बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं एनवायरनमेंट में हमेशा, यूपी टेट, सी टेट और जितने भी टीचिंग एग्जाम उनमें ये पूछे जाते रहते हैं। तो देखिए एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले बताता हूँ यूएनडीपी। यूएनडीपी की फुल फॉर्म क्या है? United Nation Development Programme, United Nation Development Programme. ठीक है, इसको नोट डाउन करेंगे, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसकी स्थापना हुई थी 1965 में, इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। ठीक है, इसका जो मुख्यालय है वो है न्यूयॉर्क में। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क सिटी में। इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में। आप इसे नोट डाउन जरूर करेंगे। इसकी स्थापना हुई थी 1965, 1965 में। इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क सिटी में। और इसके जो प्रमुख हैं, उसके जो प्रमुख हैं उनका नाम है अचीम स्टेनर। इनका नाम क्या है? अचीम, अचीम, ठीक है, आप इसे नोट डाउन जरूर करेंगे, अचीम स्टेनर, अचीम स्टेनर। ठीक है, जो इसके प्रमुख हैं, ठीक है, उनका नाम क्या है? अध्यक्ष है वो है अचीम स्टेनर। ठीक है, नेक्स्ट है आपका यूएनडीपी हो गया। अब आ जाओ यूनेस्को। यूनेस्को की फुल, फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन एजुकेशनल साइंटिफिक, है ना, and cultural organisation. United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। इंग्लिश में लर्न करनी है आपको, जैसे मैंने बताया बिल्कुल इंग्लिश में लर्न करनी है, क्योंकि एग्जामिनर इनको कभी-कभी हिंदी में नहीं देता, जैसे मैंने आपको बताया वैसे ही हिंदी में लिख देता है उनको। ठीक है, तो यूनेस्को की जो स्थापना थी, जो यूनेस्को का मुख्यालय है वो कहां पर है? वो है पेरिस फ्रांस। कहां पर है? पेरिस फ्रांस, पेरिस, ठीक है, पेरिस कहां पर है? फ्रांस में। यूनेस्को का मुख्यालय कहां है? पेरिस में। ठीक है, पेरिस कहां है? फ्रांस में। और इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर, 16 नवंबर, ठीक है, 16 नवंबर और 1945, 1945, ठीक है, आप नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है, 16 नवंबर, 16 नवंबर 1945, 16 नवंबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी। और इसके जो महानिदेशक हैं उनका नाम है आंद्रे अजोले। क्या नाम है उनका? इनका आंद्रे अजोले, ठीक है, आंद्रे, आंद्रे, ठीक है, आंद्रे एजोले, आंद्रे एजोले, ठीक है, आंद्रे एजोले जो है इनका नाम है। किसका? जो यूनेस्को के महानिदेशक है उनका नाम है Andre Azoulay. Please note down कर लें। और इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को का मुख्यालय पेरिस फ्रांस, स्थापना 16 नवंबर 1945 और महानिदेशक है इनके आंद्रे अजोले। नेक्स्ट, जो नेक्स्ट है वो है UNEP, United Nation Environment Programme, ठीक है, फुल फॉर्म क्या है? यूनाइटेड नेशन, ठीक है, Environment प्रोग्राम, ठीक है। और इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन, इसकी स्थापना हुई थी 1972, ठीक है, 1972। और जो है विश्व पर्यावरण दिवस भी जो है वो 1972 से ही मनाया जाता है, ठीक है, 1972 से ही विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। और जो यूएनईपी की स्थापना है वो भी 1972 में हुई थी। इसका मुख्यालय नैरोबी केन्या में है। इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नैरोबी केन्या में। और इसके जो प्रमुख हैं, इसके जो प्रमुख हैं उनका नाम है इंगर एंडरसन। इनका नाम है इंगर, ठीक है, इनका नाम है इंगर, इंगर एंडरसन, ठीक है, इंगर एंडरसन, इंगर एंडरसन। इनका नाम आप जरूर याद रखें, जो जो मैं बता रहा हूं आपको, इंगर एंडरसन इसके प्रमुख का नाम है, ठीक है, किसके? यूएनईपी के, ठीक है, यूएनईपी के। और एक इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप इससे और ज़्यादा याद रखेंगे जो एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। जो ग्लोबल 500 पुरस्कार है, जो ग्लोबल 500 पुरस्कार है, ग्लोबल, ठीक है, क्या है? ग्लोबल 500 पुरस्कार है जो कि पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाता है, तो वो यूएनईपी संस्था के द्वारा ही दिया जाता है, ठीक है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है जो ग्लोबल 500 पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो आपको बताना है पर्यावरण के लिए दिया जाता है। और अगर आपसे पूछा जाता है कि किस संस्था के द्वारा दिया जाता है, तो आप बताएंगे यूएनईपी, और इसकी फुल फॉर्म है United Nation Environment Programme. Next आपका बचता है डब्ल्यू एच ओ, जो कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर भी था, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, विश्व स्वास्थ्य संगठन, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी, इसकी स्थापना हुई थी सेवन अप्रैल, सेवन अप्रैल, ठीक है, सात अप्रैल ठीक है, 7 अप्रैल 1948, 7 अप्रैल 1948, 7 अप्रैल 1948, 1948 की स्थाप, इसकी स्थापना हुई, ठीक है। और इसका जो मुख्यालय है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। जो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय है वो है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, आप इसको नोट डाउन कर लें। और इसके जो प्रमुख है वो है टेड्रोस, ठीक है, टेड्रोस एडोनाम, ठीक है, टेड्रोस एडोनाम, ठीक है, टेड्रोस एडोनाम, ठीक है, मैं लिख देता हूं, ठीक है। देखिए टेड्रोस, टेड्रोस एडोनाम, ठीक है, टेड्रोस एडो एड हाउ नाम, ठीक है, टेड्रोस एडोनाम, ठीक है, टेड्रोस एडोनाम इसके प्रमुख है, किसके? डब्ल्यू एच ओ के, ठीक है। और वेरी वेरी मोस्ट है क्योंकि डब्ल्यू एच ओ स्वास्थ्य स्वास्थ्य से रिलेटेड है और कोरोना का दौर गुजर चुका है, ठीक है, तो वो भी स्वास्थ्य एक हेल्थ इशू था, तो ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। टेड्रोस एडोनाम जो है इनका जो है कौन है? प्रमुख है डब्ल्यू एच ओ के, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट और जो है वो आपको जरूर लर्न रखना है, ठीक है, वो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे स्टार बना लीजिए। तो ये तो है महानिदेशक टेड्रोस जो एडोनाम है वो है इसके महानिदेशक। लेकिन एक भारतीय हैं सौम्या स्वामीनाथन। कौन है? सौम्या स्वामीनाथन, सौम्या, सौम्या स्वामीनाथन, सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है, सौम्या स्वामीनाथन, ठीक है। सौम्या स्वामीनाथन को उप महानिदेशक नियुक्त किया गया है, किसका? डब्ल्यू एच ओ का। कौन है वो? भारतीय, भारतीय है एक सौम्या स्वामीनाथन, इनको उप महानिदेशक नियुक्त किया गया है, किसका? डब्ल्यू एच ओ का, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसकी स्थापना हुई थी 7 अप्रैल 1948, ठीक है। सारी बातें क्लियर हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इसका आपको राइट आंसर पता ही है, डब्ल्यू एच ओ इसका राइट आंसर था इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वन्य जीवों की सुरक्षा हेतु संस्था। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कौन करता है वन्य जीवों की सुरक्षा? वो करता है आई यू सी एन, ठीक है, इंटरनेशनल यूनाइटेड और for conservation of nature, full form है इंटरनेशनल यूनाइटेड, ठीक है, फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, इसकी फुल फॉर्म है आई यू सी एन की, इंटरनेशनल यूनाइटेड, ठीक है, फॉर कंजर्वेशन ऑफ नेचर, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी 1948, 1948 को इसकी स्थापना हुई थी, 1948 को, और इसका मुख्यालय है गिलांड स्विट्जरलैंड में, ठीक है। आई यू सी एन का मुख्यालय कहाँ पर है? गिलांड स्विट्जरलैंड में। ये वन्यजीवों की सुरक्षा, जीव जंतुओं की सुरक्षा, मतलब कि जो भी विलुप्त प्राय जीव हैं, संकटापन्न जीव हैं, उनके लिए रेड डाटा बुक जारी करती है, ठीक है। क्या जारी करती है? Red data book. Next question की ओर चलते हैं। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? Option number A, I U C N.
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है? पूर्व में हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता है। क्वेश्चन है, किस राष्ट्रीय उद्यान को पूर्व में मतलब पहले हेली राष्ट्रीय उद्यान कहा जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Jim Corbett. ठीक है, जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान को जो है सबसे पहले जो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है उसका पहले जो नाम था जब इसकी स्थापना हुई थी इसका नाम था हेली नेशनल पार्क। ठीक है, हेली राष्ट्रीय उद्यान इसका नाम था। इसकी स्थापना हुई थी 1936 में, 1936 में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, और टाइगर प्रोजेक्ट जो कि 1973 में शुरू हुआ था, टाइगर प्रोजेक्ट जो कि 1973 में शुरू हुआ था, वो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान से ही शुरू हुआ था। ठीक है, तो बस आपको इतना याद रखना है, जरूर इसमें इतना जरूर या-, याद रखना है आपको। नेक्स्ट, वन्य जीव सप्ताह मनाया जाता है। तो जो वन्य जीव सप्ताह है वो मनाया जाता है 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक। फैक्चुअल क्वेश्चन है, आप इसे लर्न कर लेंगे। 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है। नेक्स्ट, हमारे देश में वन महोत्सव मनाया जाता है। जो वन महोत्सव है, वन महोत्सव में क्या होता है, पेड़ वगैरह लगाए जाते हैं। ठीक है, तो वो कब मनाया जाता है? वो मनाया जाता है 1 जुलाई को। ठीक है, वन महोत्सव कब मनाया जाता है? 1 जुलाई को, लर्न रखेंगे इसे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। जब ध्रुव से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ते हैं तब जैव विविधता। देखिए ध्रुव, ध्रुव क्या होते हैं, भूमध्य रेखा क्या होती है। तो देखिए ये मैंने पृथ्वी का ग्लोब बनाया है। ठीक है, थोड़ा सा उल्टा सीधा बनाए, दोबारा बना के ट्राई करता हूँ एक बार। ठीक है, आप उसे समझ लेंगे बस, है ना, क्योंकि यहाँ पर मार्कर चलाना आसान नहीं होता है। ठीक है, ये हो गया। ठीक है, तो आप इतनी बात तो जानते ही हैं, ठीक है, कि जो पृथ्वी होती है वो ध्रुवों पर कैसी होती है, जो पृथ्वी होती है वो ध्रुवों पर कैसी होती है, चपटी होती है। तो देखिए ये हो गया नॉर्थ पोल। ठीक है, ये वाला हमारा हो गया कौन सा, ये वाला कौन सा हो गया, ये ऊपर वाली दिशा कौन सी होती है, नॉर्थ, और नीचे वाली कौन सी हो जाएगी, साउथ। ठीक है, एक हो गया नॉर्थ पोल और एक हो गया साउथ पोल। तो जो सूर्य की रोशनी होती है वो इक्वाटर, जो इक्वाटर ये वाली जो बीच में, बिल्कुल लगभग बीच, लगभग बीच में है ना, लगभग बीच में, पूरे बीच में, लगभग बीच में है कौन, इक्वाटर या विषुवत रेखा कहते हैं इसे हिंदी में, या भूमध्य रेखा कहते हैं। ठीक है, इसको बीच वाली लाइन को। तो जो प्र-, जो ध्रुव है, ध्रुवों पर तो क्या होता है, 6 महीने का दिन होता है, 6 महीने की रात होती है। ठीक है, ध्रुवों पर क्या होता है, 6 महीने का दिन होता है, 6 महीने की रात होती है, मतलब कि 6 महीने वहां पर सूरज नहीं जाता। ठीक है, लेकिन भूमध्य रेखा पर पूरे वर्ष भर सूरज चमकता रहता है। ठीक है, वर्ष भर सूरज चमकता रहता है। मेरी बात को बहुत ध्यान से नोट डाउन करें, बहुत ध्यान से समझे जो मैं आपको बताना चाह रहा हूं। ठीक है, जो विषुवत रेखा है उस पर सूर्य वर्ष भर चमकता है, और जहां पर बर-, धूप ज्यादा होती है, सूरज ज्यादा चमकता है, वहां पर वर्षा भी ज्यादा होती है, और जहां पर वर्षा ज्यादा होती है वहां पर क्या होती है, वनस्पतियां भी ज्यादा होती हैं। ठीक है, इसीलिए तो ध्रुवों पर तो जो है आपकी जैव विविधता क्या होगी, कम होगी, क्योंकि यहाँ पर तो क्या होता है, क्या कहते हैं, बहुत ठंड होगी, बर्फ होगा, ठीक है, और रात होगी छह महीने की, छह महीने की दिन होगा, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर क्या होगा, वनस्पतियां ज्यादा नहीं उगेंगी, उनकी ज्यादा प्रजातियां नहीं उगेंगी, ठीक है। तो ध्रुवों से अगर हम नीचे की ओर चलेंगे, इस तरफ, इधर से इधर चलेंगे, इधर से इधर चलेंगे, तो क्या होगा, जो है जैव विविधता बढ़ती जाएगी। मतलब भूमध्य रेखा पर जैव विविधता जो है वो सबसे ज्यादा, जैव विविधता सबसे ज्यादा पाई जाती है कहां पर, भूमध्य रेखा पर या विषुवत रेखा पर सर्वाधिक पाई जाती है, क्योंकि यहां पर बरसात भी ज्यादा होती है और सूरज ज्यादा चमकता है, इसलिए बरसात भी ज्यादा होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question की ओर चलते हैं, आपको आई होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, अगर नहीं समझ में आया तो प्लीज आप इसको दोबारा वीडियो चला के देख लेंगे तो समझ में आ जाएगा, ठीक है। और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट जो था वो क्वेश्चन था। सर्वप्रथम किस पर्यावरणविद ने के द्वारा पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया गया? देखिए ये क्वेश्चन भी कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, इसमें स्टूडेंट्स अक्सर कंफ्यूज जाते हैं। आपका कंफ्यूजन मैं दूर कर देता हूं, आप बस ध्यान से मेरी बात को सुन लीजिए। देखिए क्वेश्चन पूछा जाता है, एक पूछा जाता है पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किसने किया सर्वप्रथम, और एक पूछा जाता है खाली पारिस्थितिकी। एक में तंत्र नहीं होता, एक में होता है खाली पारिस्थितिकी और एक होता है पारिस्थितिकी तंत्र। तो कैसे आप लर्न रखेंगे, देखिए ट्रिक से, जैसे मैंने याद करा हुआ है, मैं कभी भी कंफ्यूज नहीं होता हूं। देखिए कैसे, पारिस्थितिकी तंत्र का मतलब है, पारिस्थितिकी तंत्र, ता से क्या है, इसमें क्या जुड़ गया, तंत्र जुड़ गया, ता से क्या होता है टी, ठीक है, ता से क्या होता है टी। तो जब भी तंत्र जुड़ जाए, टी जुड़ जाएगा, तो आपको इसका राइट आंसर देना है ए जी टांसले, क्योंकि टा से क्या होता है टांसले, तो आप टांसले याद रखेंगे। पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था टांसले ने, आप क्या याद रखेंगे टांसले, ता से तंत्र और टा से टांसले, ठीक है। और जब क्वेश्चन आपसे पूछा जाए पारिस्थितिकी का, खाली पारिस्थितिकी पूछा जाएगा, तो उसका आंसर हो जाएगा अर्नस्ट हैकल, ठीक है, अर्नस्ट हैकल, आप हैकल याद रखेंगे। तो पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था अर्नस्ट हैकल ने, और पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था एजी टांसले ने, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, डॉक्टर एजी टांसले, डी नहीं है, डॉक्टर एजी टांसले इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। सर्वाधिक जैव विविधता वाला स्थल शांत घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो शांत घाटी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, आपको लर्न होगा, ऑप्शन नंबर ए, केरल में शांत घाटी स्थित है। अच्छा, जैव विविधता क्या होती है, है ना, जैव विविधता क्या होती है, ठीक है। तो किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी को जैव विविधता कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है? किसी पर्यावरण में विभिन्न प्रजातियों की श्रेणी को जैव विविधता कहा जाता है। आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है, क्या क्वेश्चन पूछा जाता है कि जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया, ठीक है, किस जैव जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? तो इसका, इसका जो आंसर है वो है वाल्टर जी रोसेन ने जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। किसने? वाल्टर, वाल्टर ठीक है, वाल्टर जी, ठीक है, Walter G Rosen, okay, Walter G Rosen, ठीक है, ये ला है वाल्टर आदला। वाल्टर जी रोसन ने जैव विविधता शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, इसमें भी कंफ्यूजन वाला, ठीक है, जैसे वहां पे पारिस्थितिकी और पारिस्थितिक तंत्र पूछा जाता है, यहां पर पूछा, पूछा जाता है जैव विविधता या जैव विविधता हॉटस्पॉट, ठीक है। आपने कोरोना काल में भी पूछा होगा ये हॉटस्पॉट है, है ना, ये वाला स्थल हॉटस्पॉट है, तो वो क्या है, जैव विविधता जो हॉटस्पॉट है वो क्या होता है। तो इसका जो सर्वप्रथम प्रयोग किया था वो पारिस्थितिकीविद कौन थे, जो वो पारिस्थितिकीविद थे उनका नाम था नॉर्मन, ठीक है, नॉर्मन मायर। क्या नाम था उनका? नॉर्मन मायर। उनका नाम था नॉर्मन, मैं लिख देता हूं नॉर्मन, नॉर्मन कह सकते हैं इसको, नॉर्मन मायर। नॉर्मन मायर ने, ठीक है, जैव विविधता हॉटस्पॉट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। और ओनली जैव विविधता के बारे में पूछेगा तो किसने किया था? वाल्टर जी रोसेन। आप वाल्टर भी याद रख सकते हैं या रोशन, खाली आप रोशन या वाल्टर दोनों में से कोई एक याद कर सकते हैं, ठीक है। तो वाल्टर जी रोसन ने क्या किया था? जैव विविधता शब्द का प्रयोग किया था। और जैव विविधता हॉटस्पॉट शब्द का प्रयोग जो किया था वो किया था नॉर्मन मायर ने, ठीक है। अच्छा, जैव विविधता हॉटस्पॉट होता क्या है, ठीक है, किसे कहते हैं हम? तो देखिए मैं बताता हूं, उन जो हमारे नॉर्मन मायर है उनके अनुसार उन क्षेत्रों को जैव विविधता हॉटस्पॉट कहते हैं जो पौधे, जंतुओं, है ना, एवं सूक्ष्म जीवियों के समृद्ध जीवियों समुदायों को धारण करते हैं, जो जिसमें क्या होता है, होती है 1500 लगभग स्थानिक प्रजातियां तो होती हैं, ठीक है। जीव जंतु मतलब पेड़ पौधों की कितनी स्थानिक प्रजातियां होती हैं? 1500 लगभग प्रजातियां होती हैं। विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों की लगभग 1500 स्थानिक प्रजातियां होती हैं। स्थानिक प्रजातियों का मेरा मतलब है, स्थानिक प्रजातियां किसे कहते हैं? जो किसी एक स्थान विशेष पर पाई जाती हैं, ठीक है, किसी स्थान विशेष पर पाई जाती हैं और उनके लगभग जो उनके जो मूल निवास स्थान है वो लगभग 70% क्या हो चुके होते हैं, नष्ट हो चुके होते हैं, ठीक है। तो उस, उस क्षेत्र को हम कहते हैं जैव विविधता हॉटस्पॉट, या इसको कहते हैं मेगा डाइवर्सिटी प्रदेश या मेगा डाइवर्सिटी स्थान, ठीक है। तो कहीं कहीं पर अगर मेगा डाइवर, डाइवर्सिटी प्रदेश लिखा हो या मेगा डाइवर्सिटी स्थान तो आप समझ जाएं जैव विविधता हॉटस्पॉट की बात हो रही है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं स्टूडेंट्स। इसका जो राइट आंसर तो आपको पता ही है, केरल किस कहां पर है? केरल में, ठीक है, राइट आंसर केरल। नेक्स्ट, फूलों की घाटी भारत के किस राज्य में? फूलों की घाटी भी जैव विविधता के लिए प्रसिद्ध है, है ना, वहां पर भी जो है बहुत ज्यादा स्थानिक प्रजातियां पाई जाती हैं पेड़ पौधों की, ठीक है। तो वो है उत्तराखंड में, ठीक है, कहां पर है? उत्तराखंड यूके, ठीक है, उत्तराखंड यूके में है फूलों की घाटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए स्टूडेंट, ये आज का लास्ट क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, आज के लिए बस इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, और प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हम आपके लिए ऐसी वीडियो लाते रहेंगे, ठीक है। यूपी टेट, सुपर टेट और अन्य टीचिंग एग्जाम के लिए आप हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें, ठीक है। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।